हेलो दोस्तों, तो आज देखने को मिल रहा है कि oil and natural gas corporation limited यानी कि ONGC, इसके प्राइस में बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रहा है। अभी 12 परसेंट के आसपास जो है गिरावट देखने को मिल रहा है। इसका वजह क्या है? इसका वजह आपको बता दें कि ये पेट्रोल और डीजल से रिलेटेड बिजनेस करता है। तो इससे क्या अभी इसको क्या निगेटिव इम्पैक्ट आया, इसमें एक निगेटिव न्यूज़ आया है जो कि बहुत ही ज़्यादा निगेटिव है इसके लिए। तो इसी वजह से इसमें गिरावट देखने को मिल रहा है। तो आज देख पा रहे हो साढ़े ग्यारह परसेंट से भी ज़्यादा यहाँ पर निगेटिविटी दे रहा है। तो इसके अलावा एक और स्टॉक है जो कि आपको देखने को मिल रहा है, reliance industries. तो इस स्टॉक में भी देखिए आप साढ़े छः परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिल रहा है। तो ये दोनों जो है पेट्रोल और डीजल से रिलेटेड, पेट्रोल और डीजल के रिलेटेड जो है बिजनेस करता है। तो इसके वजह से क्या हुआ, आज एक्सपोर्ट ड्यूटीज़ बढ़ाया गया। एक्सपोर्ट ड्यूटीज़ यानी कि पेट्रोल और डीजल को एक्सपोर्ट करते हैं, यानी कि पेट्रोल और डीजल के जो कच्चा तेल है वो तो हमारे इंडिया में वो प्रोड्यूस नहीं किया जाता, इसको एक्सपोर्ट कर जाते हैं। एक्सपोर्ट मतलब दूसरे देश से हमारे देश में खरीदते हैं, तो इसमें क्या चार्जेस देना पड़ता है गवर्नमेंट को, टैक्स के रूप में पर सपोज पाँच रुपया पहले टैक्स दिया जाता था, ठीक है। तो अब इसको बढ़ा के सात रुपया कर दिया, तो इससे क्या होगा, कंपनी को घाटा हो रहा है ना। सो पहले पाँच रुपया देता था, अब सात रुपया दे रहा है, तो इसको दो रुपया का घाटा हो रहा है। तो ऐसे में अब कंपनी को एक दो रुपया थोड़ी है, कंपनी लाखों करोड़ों का वो कंपनी चला रहा है, तो एक रुपया भी बढ़ता है तो करोड़ों रुपया का, अरबों रुपया को लॉस हो जाता है। तो इसी वजह से जो है स्टॉक का अभी प्राइस बहुत ज़्यादा नीचे गिरने को देखने को मिल रहा है। तो इसमें पेट्रोल और डीजल से रिलेटेड जो भी कंपनी बिजनेस करता है उनमें पेट्रोल और डीजल के अभी प्राइस बढ़ेगा, जिसके वजह से भी यहाँ पर इस हेयर का प्राइस गिर रहा है। तो एक्सपोर्ट ड्यूटीज़ बढ़ेगा तो इससे इम्पैक्ट पड़ेगा पेट्रोल के प्राइस और डीजल में। सो इससे पेट्रोल और डीजल का प्राइस बढ़ेगा। तो इसका न्यूज़ आपको दिखा देते हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह देखिए, वेट सेकेंड, वेट, ओके। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं Reliance Industries ONGC shares crash after government hike export tax on petrol and diesel. तो पेट्रोल और डीजल के ऊपर एक्सपोर्ट ड्यूटीज़ को हाई हाइक किया गया, जिसके वजह से ये प्राइस ऊपर बढ़ गया है। तो इसमें कितना ज़्यादा बढ़ाया गया है वो भी अभी आपको दिखा देते हैं। तो बात करें तो अगर हम पेट्रोल के ऊपर बात करें तो ये देखिए छः रुपया जो है बढ़ाया गया है, एक लीटर में छः रुपया का प्राइस जो है बढ़ाया गया, और डीजल में तेरह रुपया एक लीटर पे जो है एक्सपोर्ट चार्जेस बढ़ाया गया, यानी कि एक लीटर पे जो है तेरह रुपया डीजल पे और छः रुपया पेट्रोल पे बढ़ाया गया, जिसके वजह से प्राइस में बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रहा है, क्योंकि कंपनी का बिजनेस ही चलता है पेट्रोल डीजल से, तो मैक्सिमम ये इसी वजह से जो है ये गिरावट देखने को मिला। इससे क्या होगा, अपने को क्या होगा, जनरल पब्लिक को क्या होता है, पेट्रोल और डीजल और महंगा हो जाएगा। अभी तो महंगा है ही, लेकिन उससे ज़्यादा अभी महंगा होने वाला है। तो ऐसा न्यूज़ जब आते हैं तो कोई भी कंपनी के ऊपर बैड न्यूज़ आता है तो वो तुरंत नीचे गिरने लगता है, और कोई गुड न्यूज़ आता है तो ऊपर जाता है। सो ऐसे में ये बैड न्यूज़ आया तो क्यों गिरा? अब देखिए बैड न्यूज़ आते हैं तो मार्केट इसीलिए गिरता है जब भी कोई लॉन्ग पोजीशन बनाया है फ्यूचर एंड ऑप्शन में कॉल बाई किया हुआ है, तो वो क्या करते हैं, जैसे बैड न्यूज़ आते हैं तो जो फ्यूचर्स बाई किए हैं वो और ऑप्शन में जो कॉल बाई किए हैं वो लोग स्क्वायर अप कर देते हैं। स्क्वायर अप कर देते हैं मतलब क्या, वो सेल कर रहे हैं, इनडायरेक्टली वो क्या कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं। और उसके साथ ही साथ बैड न्यूज आया तो वो शॉर्ट करते हैं। शॉर्ट मतलब शॉर्ट सेलिंग करना का मतलब उसकी शॉर्ट सेलिंग तो मार्केट में आप हो तो, तो आपको पता ही होगा। तो अब शॉर्ट सेलिंग कर रहे हैं और जो लॉन्ग किए हैं वो भी आ, सेल कर रहे हैं, स्क्वायर अप कर रहे हैं, तो जिसके वजह से अल्टीमेटली जो है प्राइस बहुत ज़्यादा नीचे गिरता है। तो ये इस स्टॉक में वो हो रहा है। तो I hope ये समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ आता है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, bye bye.